Welcome back to my channel. तो आज की हमारी रेसिपी है super soft tutti frutti cake. तो ये बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है, आप इसे ट्राई कीजिए इसी मेजरमेंट के साथ, आपकी रेसिपी बिल्कुल भी नहीं बिगड़ेगी। हंड्रेड परसेंट ये आपका गारंटीड केक है कि ये आपका ऐसे ही सॉफ्ट, इतना ही सॉफ्ट बनेगा। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या है ingredients. Let's get start with me. तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने ये तीन कप्स लिए हैं आपको मेजरमेंट्स दिखाने के लिए। ये देखिए एक कप मैंने मैदा लिया है, सेम मैंने आधा कप शक्कर ले ली है और मैंने यहाँ पे लिया है ऑयल लिया है पाँच टेबल स्पून, वनीला एसेंस, दो अंडे, चुटकी भर मैंने यहाँ पे नमक लिया है, बेकिंग सोडा मैंने आधा चम्मच लिया है, बेकिंग पाउडर मैंने ये एक चम्मच ले लिया है, टूटी फ्रूटी मैंने ली है ये मिक्स कलर की। इसी के साथ साथ यहाँ पे मैंने एक छोटी कटोरी रेड वाली ले ली है टूटी फ्रूटी। तो ये इतने ही इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये मिक्सी के पॉट में हमारे अंडे जो हैं, ये दो अंडे हम इसे ऐड करेंगे और इसी के साथ साथ हम यहाँ पे शुगर भी पीस लेंगे ताकि हमारी जो शुगर भी है और अंडे हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। अंडे से ही हमारा केक बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेगा। तो यहाँ पे मैंने शक्कर भी ऐड कर ली है, मेजरमेंट्स आप ध्यान रखिए। ये वनीला एसेंस मैं ऐड कर रही हूँ इसमें दो ढक्कन। तो यहाँ पे मैंने शुगर ली है आधा कप और मैंने यहाँ पे अंडे ले लिए हैं दो, वनीला एसेंस मैंने ऐड किया है दो ढक्कन। तो हम इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा शक्कर और अंडा है ये जो मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छा ये हमारा जो पेस्ट है रेडी हो चुका है अंडा शक्कर का। यहाँ पे अब हम हमारी सारी जो इंग्रेडिएंट्स है बाकी के ये हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं मैदा ऐड कर रही हूँ। तो ये एक कप मैदा है, ध्यान रखिए कि सारे मेजरमेंट्स आपको सेम कप से ही करने हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा ऐड करूँगी वन टेबल स्पून, बेकिंग पाउडर यहाँ पे हाफ टेबल स्पून। इसी के साथ साथ यहाँ पे हम ले लेंगे ये पिंच ऑफ शुगर और हाँ चुटकी भर आप लीजिएगा, इससे ज़्यादा नहीं। आप ऑयल देखिए इतना ही, अगर आप मेजर करोगे टेबल स्पून से तो ये पाँच टेबल स्पून ऑयल है। और देखिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करना है। तो देखिए बहुत ही अच्छे सा स्मूथ सा बैटर जो है हमारा रेडी हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देखिए, ऐसे रिबन्स होने चाहिए। देखिए अब रिबन्स आ रही हैं, इसका मतलब हमारा जो परफेक्ट ये बैटर बना हुआ है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें हमारी जो टूटी फ्रूटी है रेड कलर की, ये हम ऐड करेंगे और थोड़ी सी हम गार्निशिंग के लिए ऊपर से डेकोरेशन के लिए बचा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ऐड कर ली है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये आपका केक बिगड़ ही नहीं सकता, ये मेरी गारंटी है। ये बहुत ही अच्छा टेस्टी केक बनेगा, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। यहाँ पे एक मैंने केक टिन लिया है, आप इसे कुकर के डब्बे में, स्टील के डब्बे में या फिर जर्मन का आपके पास पतला सा जो भी बर्तन अवेलेबल है आप उसमें ये बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए अच्छे से ऑयल इसमें ऐसे ग्रीस कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पे वन टेबलस्पून मैदा ऐड करूँगी और इसे अच्छे से डस्ट कर लूँगी। देखिए, और ये जो एक्सेस हमारा एक्स्ट्रा जो मैदा है हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे इसे आप अच्छे से ऐसे चारों तरफ से लगा लीजिए। तो इससे क्या होगा कि आपका जो केक है ये बर्तन में चिपकेगा नहीं और बहुत ही आसानी से आपका केक जो है बेक होने के बाद ये निकल आएगा। तो ये देखिए मैंने एक्सेस जो मैदा है वो निकाल लिया है और जो हमारा ये बैटर है ये हम इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे जो केक का बैटर है हमारा टूटी फ्रूटी केक, ये बच्चों का फेवरेट केक है, बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है। और अगर आप ये टूटी फ्रूटी खाना पसंद नहीं करते हो तो आप इसे स्किप कर सकते हो, इसकी जगह आप ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो या फिर आप सिंपल केक भी इसे ट्राई करके देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसको डेकोरेट करने के लिए थोड़ी टूटी फ्रूटी ऐड की है ऊपर से कलरफुल। तो यहाँ पे देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ये। तो अब हम क्या करेंगे, इससे दो बार ऐसे टैप कर लेंगे ताकि इसके जो बबल्स हैं ये निकल जाएं और हमारा जो केक है इसमें क्रैक्स वगैरह ना आए, इसकी हवा निकल जाए। ये कढ़ाई मैंने ली है, इसे मैंने 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे रख दिया था और यहाँ पे मैं ये केक प्लेस कर रही हूँ। अब मैं गैस का फ्लेम जो है एकदम कम कर दूँगी और इसे 40 मिनट लगेंगे पकने में। तो हम 20 मिनट के बाद देखिए ये ऐसा लग रहा है कि कुक हो चुका है, बट ये अभी कुक नहीं हुआ है। इसे हम और 20 मिनट तक कुक करेंगे। तो हम 20 मिनट के बाद इसे देख लेंगे कि ये कुक हुआ है या नहीं। तो चलिए मेरे साथ, यहाँ पे हम 40 मिनट में परफेक्टली ये केक हमारा कुक हो जाता है। तो ये देखिए ये स्टिक हमारी पूरी की पूरी क्लीन नहीं आई है। It means यहाँ पे हमारा जो एक केक है ये बेक नहीं हुआ है। पाँच मिनट में हम इसे और कुक करने के बाद देख लेते हैं। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद ये बहुत ही अच्छे से ऊपर से भी देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे देखिए हमारी स्टिक जो है इस टाइम पे बहुत ही क्लीन निकली है। It means जो ये हमारा केक है ये परफेक्टली बेक हो चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, इसे ठंडा कर लेते हैं 10 से 15 मिनट बाद। और ये चाकू की हेल्प से हम इसे चारों तरफ से अच्छे से ऐसे देखिए, ताकि ये जो हमारा जो केक है ये चिपका हो, ये निकल जाए और बहुत ही अच्छा हमारा केक ये निकल आए। तो यहाँ पे हम इसे एक प्लेट की सहायता से दो तीन बार ऊपर से ऐसे टैप कर लेंगे तो हमारा केक जो है वो ईज़िली निकल आएगा। आप देखिए, ये बहुत ही अच्छे से बेक हो चुका है। मैं आपको इसे कट करके भी दिखा देती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट और यमी ये बना है। तो ये देखिए, बहुत ही इजी ये Cake Recipe है। आप अगर फर्स्ट टाइम भी बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी और परफेक्ट बनेगी। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, ये कितना सॉफ्ट बना है, रुई जैसा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. And thanks for watching. Bye bye and take care.